कस्तूरी तिलकम ललाटपटले वक्षस्थले कौस्तुभं नासाग्रे वरमुक्तिकं करतले वेणुकरे कंकणं सर्वांगे हरिचंदनं सुललितं कंठे च मुक्तावली गोपस्त्री परिवेष्टितो विजयते गोपाल चूड़ामणि। श्री राधा कृष्णाभ्याम नमः। देखिए, हिंदू धर्म में तिलक का बड़ा विधान है। किसी भी प्रकार की कोई भी पूजा करने से पहले तिलक धारण करना आवश्यक माना गया है। तिलक को हम ऐसा भी ले सकते हैं कि हम अपने प्रीतम को रिझाने के लिए हम तिलक धारण करते हैं, हम हमारे इष्ट को रिझाने के लिए। अब तिलक भी तीन प्रकार के होते हैं, शैव, वैष्णव और शाक्त। शैव तिलक जिसको हम त्रिपुंड कहते हैं, पुंड अर्थात उंगली, त्रि अर्थात तीन, तीन उंगलियों से जो मस्तिष्क पे आड़ी लकीर खींच के बनाया जाए उसे त्रिपुंड कहते हैं। ये भगवान शिव को प्रसन्न करने के लिए शिव के भक्त इसको धारण करते हैं, ताकि भगवान शिव त्रिपुंड से प्रसन्न हों। द्वितीय हमारा आता है ऊर्ध्वपुंड, जो कि रामानंद संप्रदाय वाले, वैष्णव संप्रदाय वाले दो उंगलियों से ऊपर की तरफ लगाते हैं और बीच में एक लाल रोली से तिलक धारण करते हैं, जिसको हम ऊर्ध्वपुंड कहते हैं। तीसरा तिलक होता है हमारा शाक्त, माँ भगवत भगवती की आराधना करने वाले, शक्ति की आराधना करने वाले एक गोल बिंदी का तिलक धारण करते हैं। हमारी परंपराओं में, शास्त्रों में विधान है, जब भी हम किसी भी प्रकार का पूजन करने के लिए, किसी प्रकार का अनुष्ठान करने के लिए बैठे तो सर्वप्रथम तिलक धारण करें।
ये तिलक लगाने से हमारे जीवन में क्या बदलाव आया?
देखिए, तिलक धारण करने, जैसा हम तिलक धारण करेंगे वैसी ही हमारी मानसिकता होगी। बगैर तिलक की हमारी कोई मानसिकता नहीं बनेगी। हम सनातनी हैं और सनातनियों का निशान है तिलक, जनेऊ, यज्ञोपवीत और शिखा। ये प्रत्येक एक सनातनी को, हिंदू को धारण करना चाहिए। ये हमारी सनातन की पहचान है।
शास्त्रों में भी वर्णन है।
अभी हमने आपको बताया कि हम अपने इष्ट को प्रसन्न करने के लिए, अपने प्रियतम को खुश करने के लिए जिस प्रकार से सुहागन स्त्रियां अपने मस्तिष्क पर बिंदी और मांग जैसे भरती हैं, उसका प्रतीक होता है कि ये सनात हैं, ये अबला नारी नहीं है, इसके पति हैं, ये स्वामी हैं और उन्हीं का चिन्ह वो धारण करती है। उसी प्रकार से हमें भी लगता है कि हम सनात हैं, हमारे ईश्वर हैं, शिव हैं, नारायण हैं या शक्ति हैं, उनका चिन्ह हम अपने सिर पर धारण करते हैं।